Hello guys, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो अब discuss करते हैं, हम ग्रुपिंग पढ़ रहे थे, ब्लड ग्रुपिंग पढ़ रहे थे। पहला सिस्टम था एबीओ, अब हम पढ़ेंगे आरएच। देखो, जब भी आपने अपना ब्लड ग्रुप कराया होगा, टेस्ट कराया होगा या सुना होगा अपने आसपास, तो हमें दो चीज़ बोलते हैं। एक तो मैंने पढ़ा दिया आपको एबीओ सिस्टम, यानी कोई ए बोलता है, कोई बी बोलता है, कोई ओ बोलता है, कोई ए बी बोलता है, है ना, इनके अलावा तो नहीं बोलता। और उसके आगे हर किसी में पॉजिटिव या नेगेटिव, पॉजिटिव या नेगेटिव, पॉजिटिव या नेगेटिव, पॉजिटिव या नेगेटिव। तो हमें अभी पॉजिटिव नेगेटिव के बारे में discuss करना है। ये दोनों बातें अलग अलग हैं, ठीक है। तो पहला सिस्टम एबीओ सिस्टम था, वो हमने पढ़ दिया अच्छे तरीके से। अब जो सिस्टम आ रहा है वो है RH फैक्टर, है ना। RH factor, RH factor क्यों बोल रहे हैं? Because ये ऐसा एंटीजन है जो पहली बार हमें रेसस मंकी मिला, डिस्कवर करा, ठीक है, लेंस्टर एंड वेबनर वेनर, ठीक है। मतलब ये 40 साल बाद आया था, है ना, 40 साल बाद आया था, कुछ 1940 के आसपास आया था सिस्टम। नाइन वन नाइन जीरो जीरो में ये आया था करीब करीब। मैं शायद सन कंफ्यूज कर रहा हूँ, क्या पता, बट हाँ ये समझ लो कि जो आपका RH फैक्टर है ना, वो काफ़ी देर बाद आया था। पहले एबीओ सिस्टम आया, हमने वो समझ लिया अच्छे से, बट क्या हुआ उसके बावजूद भी कुछ ना कुछ रिएक्शन, मतलब ए वाले में मैंने ए वाला ब्लड डाला लेकिन उसके बाद भी दिक्कत आ रही है, इसका मतलब कुछ और एंटीजन भी है जो हम देख नहीं रहे थे। तो जब उसको देखा गया, तो रिसर्च करी गई साइंटिस्ट वगैरह ने, ठीक है, तो फिर आपका निकल के आया कि हाँ यार एक, एक, एक फैक्टर और है, वो भी इसके ऊपर कहीं ना कहीं रोल प्ले करता है, ठीक है। तो पहले एबीओ सिस्टम आया था, उसके बाद RH फैक्टर आया है, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, एक एंटीजन है डी एंटीजन, बहुत सारे एंटीजन भी होंगे, लेकिन जो मेन एंटीजेनिक प्रॉपर्टी जो ह्यूमन में रखता है, ह्यूमन में रखता है वो डी एंटीजन है। मतलब आपको जो डी एंटीजन अगर आरबीसी के ऊपर प्रेजेंट है तो उसे आप पॉजिटिव बोलोगे, अगर डी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है तो उसे आप नेगेटिव बोलोगे। सिंपल है, इतना सिंपल है, ठीक है। अभी देखेंगे तो 85% ह्यूमन में पॉजिटिव होते हैं और ये मोर कॉमन जिनका कलर, स्किन कलर थोड़ा ब्लैक होगा, ठीक है, तो वहाँ पे पॉजिटिव का नंबर बढ़ जाता है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, डी एंटीजन प्रेजेंट तो पॉजिटिव, डी एंटीजन एब्सेंट तो आर एच नेगेटिव। सिंपल। अगर मैं सिंपल समझाऊं आपको कि आपको एक आरबीसी दिख रही है, है ना, एक आरबीसी दिख रही है आपको, ठीक है, इसके ऊपर क्या है आपको दिख रहा है डी एंटीजन। तो मुझे बताओ ये आरएच पॉजिटिव है नेगेटिव है? आप बोलोगे आरएच पॉजिटिव है, आरएच पॉजिटिव है, ठीक है। अब आओ यहाँ पे एक आरबीसी दिख रही है, क्या ये आरएच पॉजिटिव है नेगेटिव है? आप बोलोगे आरएच नेगेटिव है। सिंपल, डी एंटीजन है तो पॉजिटिव, नहीं है तो नेगेटिव। आप समझते हैं कुछ एक चीज। अब मैंने बोला आपसे, जैसे मैंने बोला एक आरबीसी है जिसके ऊपर ए एंटीजन है, तो क्या उसके पास ए एंटीबॉडी होगी? नहीं, जो एंटीजन होता है उसकी एंटीबॉडी नहीं होती है। ठीक है, ठीक है। तो मुझे बताओ, मुझे बताओ यहाँ पे डी एंटीजन है, क्या यहाँ पे एंटीबॉडी होगी डी की? आप बोलोगे नहीं होगी, नहीं होगी। जैसा एंटीजन होता है आरबीसी के ऊपर एंटीजन, उसकी एंटीबॉडी बॉडी में क्यों होगी भाई? बड़ा दिक्कत हो जाएगी ना, एंटीबॉडी नहीं होगी। ओके, जैसे आप देख रहे थे लास्ट कहाँ देखा था, यहाँ देखा था, है ना, ए एंटीजन था तो एंटीबॉडी बी की थी क्योंकि वो नहीं था। ए एंटीजन था तो एंटीबॉडी ए की नहीं मिलेगी। ठीक है, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब मैंने क्या बोला, इस वाले पेशेंट पे आओ, ये पेशेंट नंबर ए बोल दो, ये पेशेंट नंबर बी, इस पे देखो ये आपका आर एच नेगेटिव है, इसके पास डी एंटीजन नहीं है। तो कॉमन सेंस और आपको जो लॉ थे लैंडस्टीनर के जो लॉ थे उसके हिसाब से आप बोलोगे अच्छा आर एच नेगेटिव है, इसका मतलब इसके पास डी एंटीजन नहीं है, इसका मतलब इसके पास एंटीबॉडी होंगी डी की, ये तो मतलब होता है। बट नहीं, एंटीबॉडी यहाँ भी नहीं है, एंटीबॉडी यहाँ भी नहीं है। हाँ ये फेलियर है, है ना, पता नहीं छींक किसी आ रही, छींक से आ रही है कुछ, ठीक है। अब मैंने क्या बोला आपसे, हम्म, ये don't, don't follow Landsteiner law, ये एक्सेप्शन है। अभी तक हमने देखा था कि अगर आपका यहाँ पे एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी बी की मिल रही है, मतलब उसकी नहीं मिल रही सेम, है ना। तो लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे एंटीजन भी नहीं है, तो एंटीबॉडी होनी चाहिए थी, एंटीजन नहीं है, डी एंटीजन नहीं है नेगेटिव वाले में, तो एंटीबॉडी होनी चाहिए थी, बट नहीं, एंटीबॉडी होती ही नहीं है, कोई नेचुरल एंटीबॉडी इसकी होती ही नहीं है हमारी। अगर हम कोई एक पेशेंट है वो पॉजिटिव है, है ना, आर एच पॉजिटिव है तो भी एंटीबॉडी नहीं होगी, नेगेटिव है तो भी उसके खिलाफ कोई एंटीबॉडी नहीं होगी, नेचुरल एंटीबॉडी प्रेजेंट होती ही नहीं है नेचुरली, ठीक है। बट अगर R H positive, if R H positive blood is transfuse to R H negative, मतलब, मतलब, मतलब एक पेशेंट था ये बी वाला, इसके अंदर ए वाला डाल दिया गया, अब इसके अंदर ये वाले आरबीसी आ गई जिसके पास डी एंटीजन है, पहले नहीं था, आर एच नेगेटिव है, ये देखो यहाँ बनाता हूँ, ये देखो ये आरबीसी है, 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 ठीक है। नॉर्मली क्या है इसके अंदर, ये आर, इसके ऊपर डी एंटीजन दिख रहा है क्या, डी एंटीजन दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा, तो ये क्या है बताओ, आर एच नेगेटिव, और इसके पास कोई भी एंटीबॉडी नहीं है, ये अलग है, एंटीबॉडी नहीं है। अब क्या हुआ, किसी ने इसमें ब्लड ट्रांसफ्यूज करा और कुछ आरबीसी आई, कुछ नई आरबीसी आई, कौन सी वाली, आर एच पॉजिटिव वाली, मान लो ये एंटीजन है डी, तो डी एंटीजन आ गया, है ना, मतलब अपने आर एच नेगेटिव के अंदर आर एच पॉजिटिव ब्लड डाल दिया। तो अब बॉडी क्या करेगी, इस डी एंटीजन के खिलाफ एंटीबॉडी बनाएगी, एंटी डी बनाएगी, एंटी डी बनाएगी, अब मिलेगी एंटीबॉडी। मतलब हमारी बॉडी में नेचुरल एंटी डी नहीं होता है, नेचुरल एंटीबॉडी नहीं है डी के खिलाफ, ठीक है। लेकिन हाँ, ज़बरदस्ती एक नेगेटिव वाले में पॉजिटिव ब्लड डालेंगे तो नेगेटिव वाले की बॉडी एंटीबॉडी बनाएगी, समझ में आ रहा है क्या? तो वो आपकी एंटी डी बनेगी, लेकिन नेचुरली कोई प्रेजेंट एंटीबॉडी नहीं होती है, समझ में आ रहा है क्या? चलो अब इसका अगर इनहेरिटेंस देख लें तो सिंपल सी बात है यार, डोमिनेंट है, डी एंटीजन डोमिनेंट है। अगर मैंने बोला एक पॉजिटिव है तो उसके दो हो सकते हैं, या तो capital T capital D homozygous या फिर ये वाला, और कोई नेगेटिव है तो केवल एक ही केस। ये तो पढ़ते हो यार कैपिटल, अरे मेंडल के लॉ सब पढ़ के आया मुझे पता है, ठीक है ना, हो जाए, ठीक है। चलो अब मैंने बोला एक, एक फादर है जिनका ब्लड ग्रुप है, जिनका, जिनका जो पॉजिटिव है, एक फादर है वो पॉजिटिव है, मतलब R H positive, Covid positive में लेके मत बैठ जाना, ठीक है। चलो अब और मदर जो है वो आपका क्या है, वो आपका, वो आपका पॉजिटिव है, वही पॉजिटिव है। चलो सिंपल लेते हैं पहले, वो आपका नेगेटिव है, एक सेकेंड, हाँ वो आपका नेगेटिव है। तो बच्चों की पॉसिबिलिटी क्या क्या हो सकती है? बच्चों की पॉजिटिविटी आपकी हर एक हो सकती है। देखो पॉजिटिव है तो दो रास्ते हो सकते हैं, या तो ये वाला पॉजिटिव या तो ये वाला पॉजिटिव, और नेगेटिव का केवल एक रास्ता है ना, ये रास्ता, ठीक है। तो अगर ये होगा तो बच्चे सारे के सारे पॉजिटिव ही आएंगे, अगर ये वाला पॉजिटिव हुआ तो बच्चे आपके कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव भी आएंगे। ये बहुत आसान है, या ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। नीट निकाल के आए हो, मेंडल का पहला क्रॉस भी करा होगा ना, मोनो हाइब्रिड क्रॉस, तो करते हैं सवाल ऐसे, ठीक है, सिंपल। अगर आपसे मैं पूछूं आ, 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 हाँ चलो पूछता हूँ, आप मुझे बताना है ना, कैसे बताओ, कमेंट कर देना, ठीक है, पॉज करके कमेंट कर देना। हाँ चलो, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, बच्चे भी सारे पॉजिटिव आ रहे हैं, बच्चे भी सारे पॉजिटिव आ रहे हैं, कोई नेगेटिव नहीं है, सारे बच्चे पॉजिटिव हैं, मतलब पॉजिटिव ही आएंगे। तो मुझे बताओ ये कौन से वाले पॉजिटिव हैं? ये वाले पॉजिटिव हैं ये, है ना, कौन से वाले पॉजिटिव हैं ये? इसमें इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, इसमें इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? बच्चे सारे पॉजिटिव आ रहे हैं, नेगेटिव का कोई चांस ही नहीं, ठीक है। चलो बताओ, ओके ठीक है, चलो ठीक है, ऐसे आप कुछ कर सकते हो। आप देखते हैं एक लास्ट टॉपिक इसका, अगर कुछ आर एच इनकम्पेटिबिलिटी, मतलब आर एच नेगेटिव वाले हैं पॉजिटिव डाल दिया तो क्या होगा, क्या होने वाला है, चलो देखते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, R H negative person receive R H positive blood, पहली बार आया तो आर एच नेगेटिव के अंदर आर एच पॉजिटिव ब्लड आया, देखो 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 ये, हाँ पहले ये ब्लड किसका है मुझे बताओ, आर एच नेगेटिव का, क्योंकि इसके पास एंटीजन डी नहीं है, तो आर एच नेगेटिव का ब्लड है। अब गलती से इनकम्पेटिबिलिटी हुई और आपने एक ऐसा ब्लड डाल दिया, एक ऐसे पेशेंट, एक ऐसे डोनर का डाल दिया जो एंटीजन डी जिसके पास था, ठीक है, पहली बार। तो अब क्या होगा बदले में बताओ, विद इन फ्यू मंथ्स, मतलब within one, one month and two month क्या होगा, कुछ एंटीबॉडी बनेगी, कुछ एंटीबॉडी बनेगी इसके खिलाफ, बनेंगी एंटीबॉडी। तो मैंने क्या बोला आपसे, आर एच नेगेटिव के अंदर आपने आर एच पॉजिटिव का ब्लड डाला तो क्या होगा, आर एच एंटीबॉडी बनेगी विद इन वन मंथ, एक महीना लग जाएगा आराम आराम से। तो एक महीना लगा है ना। और जो आपकी आरबीसी क्या थी जो बाहर से आई है, मतलब ये वाली जो आरबीसी थी, ये वाली जो आरबीसी थी, उस एक महीने में वो इकट्ठा होंगी, एग्लूटिनेशन होगा और मैक्रोफेज उन्हें खा जाएंगे, है ना। मतलब इतना कोई बड़ा एंटीबॉडी अटैक नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि एक महीना बनने में लग गया उनको। जब एक महीना बनने में लग गया तो जो रिएक्शन हुई, थोड़ा बहुत फीवर वगैरह जो भी हुआ हुआ, थोड़ा बहुत हुआ, बट कोई इतना सीवियर इम्पैक्ट नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि मैक्रोफेज जो उसे खा लिया, बिकॉज एंटीबॉडी भी बन रही है, एक महीना लग रहा है बनने में, ठीक है। अब क्या हुआ दूसरी बार, है ना, अब क्या हुआ, एंटीबॉडी बन चुकी है। अब अब दूसरी बार आया person same R H positive blood आया, इस बार एंटीबॉडी पहले से बनी हुई है, सेकंड टाइम ब्लड आ रहा है ना। पहली बार में दिक्कत थी, हमारे पास नेचुरल एंटीबॉडी नहीं है एंटीजन डी के खिलाफ, तो पहले बनी, लेकिन जब दूसरी बार ब्लड आया तो एंटीबॉडी पहले से बनी हुई है। तो इस बार जो भी ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन होगी, एग्लूटिनेशन होगा, ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन होगी, बहुत ही सीवियर होगी, है ना, बहुत कॉम्प्लिकेशन होंगे इसकी, ठीक है, और उसमें उसकी डेथ वगैरह, एनीमिया वगैरह आपको देखने मिल सकता है। एनीमिया क्यों? क्योंकि आरबीसी जाएंगी, ठीक है, जॉन्डिस, एनीमिया, ये सब देखने मिलेगा। तो मैं क्या बोल रहा हूँ आप लोगों से, नेक्स्ट लेक्चर ही मेरा पूरा पूरा इसके ऊपर होने वाला है, मैं पढ़ाऊंगा एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटालिस जो भी है ढंग से पढ़ाऊंगा, बट मेन फंडा समझना है आपको कि आर एच नेगेटिव हो, आर एच पॉजिटिव हो, आर एच नेगेटिव में एंटीजन डी नहीं होगा, आर एच पॉजिटिव में एंटीजन डी होगा, लेकिन एंटीबॉडी किसी के पास नहीं होगी, ये अलग है। अगर मैं पूछूं आपसे यूनिवर्सल, यूनिवर्सल डोनर कौन होगा, रिसेप्टर और डोनर देखते हैं, यूनिवर्सल रिस जो मतलब रिसीव कर सके, है ना, रिसीव, रिसिपेंट क्या होगा, कौन ले सकता है, किसी से ब्लड ले सकता है, फर्क ही नहीं पड़ता कौन हो सकता है। तो सोचो, अगर मैं पहले बात करूं एबीओ सिस्टम के हिसाब से और फिर देखता हूं इधर आरएच सिस्टम के हिसाब से। एबीओ सिस्टम के हिसाब से अगर किसी की आरबीसी के पास ए बी है, बी भी है, तो उसकी एंटीबॉडी तो बनेगी ही नहीं कोई। तो अगर एंटीबॉडी बनेगी नहीं बिकॉज दोनों एंटीजन उसके पास है, तो अगर मैंने इसमें ए ब्लड ग्रुप डाला, मतलब ए एंटीजन वाला ब्लड ग्रुप डाला, या बी वाला डाला, या ओ वाला डाला, या ए बी वाला डाला, किसी भी केस में ऐसा तो नहीं आ रहा कि ऐसा एंटीजन आ रहा है जो इसके पास पहले से नहीं है। बताओ, ए बी ओ तो मतलब कुछ होता ही नहीं है, तो यहां तो कोई दिक्कत नहीं। तो ए वाला, ए बी वाला ब्लड कोई भी आपका ए बी ओ सिस्टम से ले सकता है। अब आते हैं पॉजिटिव नेगेटिव।
देखो पॉजिटिव और नेगेटिव में क्या होगा, नेगेटिव वाला एंटीबॉडी बना लेगा, बट पॉजिटिव वाला अपने पॉजिटिव क्यों एंटीबॉडी बनाएगा, तो पॉजिटिव वाला ब्लड ले सकता है, है ना, किसी से ब्लड ले सकता है पॉजिटिव वाला। समझ में आ रहा है क्या, समझ में आ रहा है? ये बहुत आसान है, है ना। देखो ना यार, नेगेटिव वाला अगर ब्लड ले लेगा पॉजिटिव वाले से तो उसकी बॉडी बना लेगी एंटीबॉडी, दिक्कत है। बट पॉजिटिव वाला अगर नेगेटिव वाले से ब्लड लेगा तो एंटीबॉडी क्यों बनेगी, नेगेटिव वाले का मतलब है एंटी डी है ही नहीं। क्या मैं मुश्किल कर रहा हूँ चीज़ों को, बार बार बोल रहा हूँ एंटी डी एंटीबॉडी, कंफ्यूज तो नहीं हो रहे? ठीक है, एक तो यार बच्चा पढ़ता नहीं मेरे से अभी, है ना। मैं देख मतलब मैं जिस टाइम वीडियो बनाता हूँ मैं बस अपने मतलब ऐसा नहीं है कि बच्चे पढ़ रहे हैं मेरे से बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है वीडियो बनाने वीडियो बनाने, बट अगेन मैं भी अभी टाइम कितना हो रहा है, रात के मतलब सुबह के बोलूँगा, सुबह के चार बज रहे हैं, अभी सोने सोने जाऊँगा इसके बाद, होता है ये काम खत्म हो जाए। बट मुझे लगता है जब भी मेरी वीडियोस पहुँचेंगी तो इतना कंटेंट तो मार्केट में हो कि यार बच्चा पढ़े, मतलब समझ में आए उसको, एक चैप्टर पढ़े दो चैप्टर पढ़े, इस तरीके से, ठीक है। जब भी पहुँचे वीडियो बताना, ओके। तो ये यूनिवर्सल रिसेप्शन कौन रिसीव कौन कर लेगा, ए बी पॉजिटिव, ठीक है। चलो आपका क्वेश्चन यूनिवर्सल डोनर कौन होगा, कमेंट करना। अगर जब भी वीडियो देख रहे हो समझ में आना चाहिए, बहुत आसान है, पता भी होता है, रटा रहता है, लेकिन समझ के सोच समझ के कमेंट करना, ठीक है। यूनिवर्सल डोनर, और इसका भी आंसर अगर कर पाओ तो कर देना, वरना आसान है तो, ठीक है। तो ये था पूरा आर एच फैक्टर के बारे में। बाकी और भी ग्रुपिंग सिस्टम होते हैं, लुईस वगैरह, वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें ए बी सिस्टम आना चाहिए, हमें आर एच आना चाहिए, बात खत्म। अब हम इसका एक एप्लीकेशन देखेंगे इस इनकम्पेटिबिलिटी का नेक्स्ट क्लास में। उसके बाद हम कुछ ब्लड ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस वगैरह देख लेंगे, ब्लड ट्रांसफ्यूजन जब ब्लड ट्रांसफ़र करना क्या क्या देखना होता है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है यार ऐसे, मतलब किसी में ब्लड डाल रहे हैं बिना चेक करे तो क्या क्या हमें देखने होते हैं पैरामीटर्स, वो सब देख लेंगे, ठीक है। नहीं देखेंगे तो क्या होगा वो सब देखेंगे। और फिर हम इम्यूनिटी स्टार्ट करेंगे, डब्ल्यूबीसी वगैरह देखेंगे उसके अंदर, ठीक है। इम्यूनिटी में इनेट एक्वायर्ड आपका पूरा कॉम्प्लीमेंट्री पाथवे, काफ़ी कुछ आने वाला है। ब्लड यूनिट सच में बड़ी यूनिट है, है ना। अब यहाँ पे टाइम भी नहीं है, पेपर भी आने वाले हैं मेरे, तो इस वजह से बाकी यूनिट काफ़ी बड़ी है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है। काफ़ी मुश्किल भी बोली जाती है, बट हो जाता है, हो जाता है। अगर मुझे लगता है कि अगर आप पढ़ रहे हो समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैं हर चीज़ समझाने का ट्राई कर रहा हूँ, देखता हूँ कितना कन्वे हो पा रहा है जब भी आप वीडियो मेरे देखोगे, ठीक है। चलो यार, ठीक है, आई होप मज़ा आया आपको, ठीक है। चलो ठीक है, थैंक यू, बाय।